गुड मॉर्निंग दोस्तों स्वागत है आप सभी का रिलीस गार्डन में आशा करती हूँ कि आप लोग सब बहुत अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे दोस्तों सुबह सुबह का वक्त है और आज है 30 जून और चमकीला दिन है तो काफी अच्छी निकल के आई है और सुबह सुबह जो थी मैं अपने गार्डन में थी तो सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ कि मैं गार्डन में क्या कर रही हूँ पॉर्च लगा के लार्ड फोड़े खीलने स्टार्ट हो गए हैं और यह नौ बचे के बाद ही खीलने स्टार्ट होते हैं यह पत्व ही यह आपको पता ही दूस्तों और आज मैं जो मनी प्लांट के साथ हूं और यह देखिए कितने खुबसूरत हो गए हैं मनी प्लांट और कितने कितने बुशी हो गए हैं और मैं इनको देख रही थी आज और सुबह सुबह तो बहुत अच्छा लगा कि यह इतने अच्छे हो गए हैं जबकि इनको लगाए वे बहुत ही कम स तो यह दिखिए इसमें थोड़ा सा ऐसे नियोन सा कलर आया है यलो आया है इसमें और इसमें जो है वाइट कलर जादा आया है वाइट वाइट इश वाइट इश हो रहा है तो बस यह देखके बहुत अच्छा लगओ और सोचा क्यों न मैं अपने दोस्तों के साथ भी शेयर क खुशी होती थी लेकिन जब थोड़ा गाडनिंग किया एक्सपीरियंस हुआ और यूट्यूब पे भी वीडियो देखी जो मेरे गाडनर दोस्ते हैं उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है दोस्तों तो थैंक्यू यूट्यूब पे वीडियो बनाने वाले सभी दोस्तों का ज अच्छा कलर इसके अच्छे बनाने का तो चलिए मैं आपको बताती हूं कि इसमें क्या करना है कुछ करना बहुत जादा नहीं है दोस्तों जैसे कि हमने मनी प्लांट लगा दिया उसकी कटिंग्स लगा दिया आप चाहे जिस भी मैथर से लगाएं तो उसको लगाने के बा विश्हां क्या क्या करूंगी जैसे ये पोशन खाली है और आगे की तरफ से पूरा भरा होगी यहां पर तो लगाने के कोई गुंजाईश है यह चасти जो एक र्जह निकलते हैं उसको हमें मिट्टी में दबा देने हैं, अपने हैर पीन की मदद से भी हम दबा सकते हैं, जो जूड़ा पीन आती उसकी मदद से दबा सकते हैं, किसी तार की मदद से दबा सकते हैं, या फिर हम थोड़ी सी मिट्टी कुरेद के यहां पर तब भी उसको दबा सकते हैं, इसके जड़े और पती के नोट इस ने श्ट रूम के लिकरत निकल के पास निकल आए को अब अब जिड़े अब का निकल के आजाएता है तो ये प्लांट बुशी हो जाएका तो इसके लिए अच्छा से हमें इसको मिट्थी में दबा यह नां उसВот diesem के इसी एसा मैं तो restoral की मदद से इसको दबा सकते हैं मैं तो दोस्तों इसको एस सा अगया हमीद इसे अगMAN है तो यह अभु़ाइकश जैसे कि यहां पे हुए वैसे ही हो जाएगे तो आई होप कि आपको यह बात समझ में आ गई होगी और एक दूसरा तरीका यह दोस्तों कि जब हम स्टिक लगाते हैं तो स्टिक के उपर भी हम बहुत सारी अपनी ट्रेल्स को इस तरह से चढ़ा सकते हैं जिससे कि यह ट्रेल् के वाले प्लांटर में तो एक पूरा भूशी हो रहा है और इसमें थोड़ा सा यह ऊपर की तरफ भी बढ़ता जा रहा है तो इस तरह से यह बहुत ही कुपसूरत लुक देते हैं कि यह दिखिए यह सब मैंने इसी तरह से यहां पर इतना यह बूशी किया हुआ है आप दे से मिले होंगे दोस्तों अपने मनी प्लांट को डिरेक्ट दूप में मत रखने से इसकी पत्तियों में एक ब्लैक स्पोट आ जाता है और उससे जो है यह पत्तियों का जो कलर है वह बहुत अच्छा नहीं रहता है और दूसरी दूसरा टिप यह कि इसमें जो भी कुछ ऐसी हमें खराब पतियां दिखती हैं जैसे कोई ऐसे पति किसी कीड़े ने खा ली है या कोई इस तरह से यह देखे यह पतिया होती तो हमें यह सब चीजें इन से हटा देनी है यह हटा देने से क्या होगा? प्लांट की एनरजी नए पतियों को बनाने में लग जाएगी नए प्लांट को बनाने में लग जाएगी तो ये हटा देनी है सडी गली पतियां सडी गली स्टिक्स इस सब हटा देनी है पानी का शावरी से बहुत अच्छा लगता है आप इसकी शावरिंग करें और रिजल्ट आपके सामने हैं तो आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी थैंक यू फॉर वाचिंग